नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हो आप सब। मैं आपका दोस्त Abhishek singh रोज की तरह एक बार फिर से आपके सेवा में हाजिर हूँ पोल्ट्री का थोक भाव लेकर के। दोस्तों स्टार्ट करता हूँ वेस्ट बंगाल से। पूरे ऑल ओवर इंडिया का रेट, आप मतलब आप जहाँ कहीं भी रहते होंगे आपको आपके एरिए का पोल्ट्री का जो थोक भाव है वो आपको मिलने वाला है इस वीडियो में। दोस्तों कोलकाता से स्टार्ट करूँगा। कोलकाता में अच्छी खबर तो नहीं आ रही है। कल का अपडेट था 107 का, लेकिन आज मात्र 100 रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से रेट खुला है। दोस्तों ये जो रेट डेली खुलते हैं ये डिमांड और डिलीवरी पे डिपेंड करते हैं, मतलब कि जितना मंडी में मुर्गियों का आवक है और किस तरह से डिमांड है उसके अनुसार दोस्तों इसका जो रेट है वो तय होता है कि आज किस तरह का रेट होगा। तो मदीनपुर से आज संतानवे का अपडेट है, सिलीगुड़ी से एक सौ एक रुपीज़, जलपाईगुड़ी एक सौ एक रुपीज़, दार्जिलिंग एक सौ एक, मुर्शिदाबाद छियानवे रुपीज़ और मालदा छियानवे का अपडेट है। वहीं बात कर लेते हैं तो कोच बिहार एक सौ दो रुपीज़ और हावड़ा एक सौ दो प्रति किलो के हिसाब से मिल रहे हैं। पुरुलिया छियानवे रुपीज़, हुगली संतानवे, बर्धमान छियानवे, सूरी पंचानवे एवं अलीपुरदूर एक सौ दो का अपडेट है। उत्तराखंड की बात कर ले दोस्तों, देहरादून में अट्ठासी का अपडेट है। यूपी चलते हैं, झांसी एक सौ दस, कोई बदलाव नहीं, कल भी एक सौ दस का अपडेट था। इलाहाबाद नब्बे रुपीज़, आजमगढ़ बानवे, गोरखपुर चौरानवे, वाराणसी बानवे, बहराइच अट्ठासी, लखनऊ छियासी, कानपुर अट्ठासी, जगदीशपुर छियासी, प्रतापगढ़ नब्बे, बलिया चौरानवे, अमेठी छियासी, बाराबंकी छियासी, बस्ती चौरानवे, फैजाबाद छियासी, फतेहपुर अट्ठासी। गोंडा की बात कर लेते हैं तो अट्ठासी रुपीज़, जौनपुर बानवे रुपीज़, कन्नौज अट्ठासी, सीतापुर छियासी रुपीज़, उन्नाव अट्ठासी का अपडेट है। मतलब यूपी में जो रेट है वो कल और आज के रेट में कोई ज़्यादा अपडेट में अंतर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, तमिलनाडु चलते हैं। चेन्नई तिरानवे, कृष्णागिरी तिरानवे रुपीज़, अविनाशी बानवे रुपीज़, ईरोडे की बात कर ले तिरानवे, कारूर तिरानवे, पिलानी तिरानवे रुपीज़, पौंडे की बात कर ले छियानवे रुपीज़, सालेम तिरानवे का अपडेट है। राजस्थान चलते हैं, कोटा चौरासी, अजमेर छिहत्तर, जयपुर बहत्तर, झुंझुनू उनहत्तर रुपीज़, कोटपुतली सत्तर रुपीज़, सीकर सत्तर रुपीज़, अलवर की बात कर ले सत्तर, रिनगुस इकहत्तर रुपीज़ और झालावाड़ अस्सी का अपडेट है। पंजाब चलते हैं, पंजाब में आज का अपडेट जो है वो इकहत्तर का है। पठानकोट इकहत्तर रुपीज़, होशियारपुर बहत्तर का अपडेट है, लुधियाना और पटियाला भी इकहत्तर का ही अपडेट है।
आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं उड़ीसा का। तो राउरकेला आईबी निन्यानवे का अपडेट है, अंगूल तिरानवे रुपीज़, बालासोर एक सौ दो, भुवनेश्वर अंठानवे रुपीज़, नयागढ़ अंठानवे रुपीज़। और आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं एमपी पोल्ट्री का। और एमपी पोल्ट्री से पहले चलते हैं महाराष्ट्र की तरफ। तो अकोला आईबी सौ का अपडेट है, बुल्ढाना बानवे रुपीज़, नासिक अंठानवे, मुंबई अंठानवे, पुणे अंठानवे, नगर की बात कर ले अंठानवे रुपीज़, मिराज अंठानवे, कल्याण अंठानवे, बीड अंठानवे रुपीज़, लातूर, सांगली, धुले और शाहपुर का भी सेम ही अपडेट है अंठानवे का। तो बात कर लेते हैं येवोला की बात कर लेते हैं, यहाँ पे चौरानवे तक अपडेट जा रहा है। नागपुर आईबी एक सौ सोलह, यवतमाल आईबी एक सौ दस और गोंदिया आईबी एक सौ सोलह का अपडेट है। एमपी चलते हैं मध्य प्रदेश। तो छिंदवाड़ा आईबी से हमारे पास जो अपडेट आया है एट्टी सेवन सत्तासी का, चुरहट से हमारे पास नब्बे का अपडेट है, सधौल नब्बे रुपीज़, ग्वालियर नब्बे का, भोपाल आईबी एक सौ बीस, बालाघाट आईबी एक सौ सोलह, सिनोय आईबी एक सौ दस रुपीज़, लतेरी बेरासी और राजनगर बानवे का अपडेट है। किसान भाइयों, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको आने वाले हर एक वीडियो का जानकारी आपके मोबाइल पे मिलेगा, ताकि आप रेट कितना बढ़त है, गिरावट है, ये सब सही समय पे जान पाए। केरला की बात कर लेते हैं। केरला अस्सी का अपडेट है, तिरुवनंतपुरम अस्सी रुपीज़ और कन्नूर की बात कर ले पिचासी, कालीकट अठहत्तर रुपीज़, वायनाड अठहत्तर का अपडेट है। कर्नाटका की बात कर लेते हैं तो हुबली बानवे, बेलगम इक्यानवे, बेंगलोर अट्ठासी का अपडेट है। सीधा चलते हैं झारखंड की तरफ। तो झारखंड से जो अपडेट आए हैं, जमशेदपुर टाटा से पंचानवे का खबर है, गिरावट है दोस्तों। कल अपडेट जो है वो अंठानवे निन्यानवे का चला था और आज ये पंचानवे रुपये का है। तो रांची पंचानवे रुपीज़, गढ़वा की बात कर लेते हैं चौरानवे, पलामू चौरानवे, लातेहार की बात कर लेते हैं संतानवे तक अपडेट है। हजारीबाग और रामगढ़ में भी पंचानवे का अपडेट है, जबकि बड़ही संतानवे का अपडेट जा रहा है, बोकारो पंचानवे रुपीज़ और धनबाद पंचानवे का अपडेट है। जम्मू कश्मीर की बात कर लेते हैं अस्सी का अपडेट है। हरियाणा की बात कर लेते हैं अस्सी का अपडेट है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं गुजरात का।
तो आनंद इक्यासी, बड़ौदा की बात कर लेते हैं इक्यासी रुपीज़, आनंद इक्यासी रुपीज़, मोडासा इक्यासी का अपडेट है, मंगरोल तिरासी रुपीज़, वलसाद बिरासी, नवसारी बिरासी का अपडेट है। दिल्ली गाजीपुर मंडी की अगर बात कर ली जाए तो आज ये मंडी जो है वो पंचानवे रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से रेट के साथ खुली है। छत्तीसगढ़ चलते हैं, रायपुर आईबी 110, बिलासपुर आईबी 115, रायगढ़ 104, खरसिया 104, कोरबा 104 रुपीज़। तो अंबिकापुर की बात कर लेते हैं 107 रुपीज़ और राजनांदगांव आईबी 109 का अपडेट। बिहार चलते हैं, दरभंगा चौरानवे, बेगूसराय चौरानवे, हाजीपुर चौरानवे, मुजफ्फरपुर चौरानवे, मोतिहारी चौरानवे, पूर्णिया अंठानवे, सुपौल अंठानवे, भागलपुर पंचानवे, अरवल की बात कर लेते हैं तिरानवे रुपीज़, बक्सर तिरानवे, सिवान तिरानवे, पटना एक सौ दस, नवादा नब्बे रुपीज़, सासाराम तिरानवे और आरा तिरानवे का अपडेट है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जो भी रेट मैंने आप तक पहुँचाए हैं और जो भी किसान भाई आपके आसपास के एरिया में रहते हैं दोस्तों, उन तक इस वीडियो को अवश्य पहुंचाइए। अगर आपके पास कोई साधन नहीं है तो वीडियो को डायरेक्टली जो है वो फेसबुक और व्हाट्सएप पे भी शेयर किया जा सकता है। दोस्तों अगर बात कर लेते हैं कि पोल्ट्री अपडेट किस तरह से हम दोस्तों एक यूनिफॉर्म रेट खुलवा सकते हैं आप अपने एरिया में, तो उसके लिए दोस्तों पोल्ट्री फार्मर्स के बीच यूनिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके लिए जब भी आप किसी पोल्ट्री फार्मर से मिलते हैं दोस्तों, पोल्ट्री के रेट किस तरफ जा रहा है दोस्तों, इस पर एक बार चर्चा अवश्य करें। इससे क्या होगा कि उनके साथ-साथ जो आपके एरिया में जो छोटे पोल्ट्री फार्मर हैं उनको बहुत ज़्यादा लाभ इससे मिल सकता है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। नमस्कार।